यह साल 2022 की भारत की सबसे बड़ी रिसर्च। ये एक artificial heart है जिसे कुछ लोग दिल या फिर हृदय भी बोलते हैं और लोगों की जान बचाने के लिए इस artificial heart को भारत में बना करके तैयार किया गया है। लेकिन क्या आपको पता है दुनिया में मरने वाले पाँच में से एक इंसान की मौत दिल की बीमारियों से होती है। इतना ही नहीं, हर साल 17.9 मिलियन लोग हार्ट की प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं और भारत में ये डेटा हर साल तीन मिलियन से लेकर के चार मिलियन पीपल्स तक रहता है। लेकिन बनाए गए इस artificial heart की मदद से लोगों की जान बचाई जा सकती है और अभी तक भारत में ये पॉसिबल नहीं था। जो भी कंपनीज भारत में इन आर्टिफिशियल हार्ट्स को बनाने का काम करती थी, उनकी कॉस्ट इतनी ज़्यादा है कि हर आदमी इनको खरीद नहीं सकता। लेकिन फाइनली कई सालों की मेहनत के बाद IIT Kanpur ने इस artificial heart को बना करके तैयार कर लिया है। इससे हार्ट संबंधित कई सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा और कई बार इसको ट्रांसप्लांट में भी इस्तेमाल किया जाएगा। बात करें हम और डिटेल्स के बारे में, उससे पहले आईआईटी के इस बड़े काम के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक IIT Kanpur के डायरेक्टर Abhay Karandikar का कहना है कि इसको अगले साल एनिमल्स पर टेस्ट किया जाएगा। इसके अलावा इस टेस्ट में भारत के जितने भी एक्सपर्ट डॉक्टर हैं उन सभी की प्रेजेंस शामिल होगी और अगले साल से मतलब यानी 2023 में February या March के महीने में इसके टेस्ट को शुरू कर दिया जाएगा। और जैसे ही इसकी टेस्टिंग खत्म हो जाएगी, सिर्फ एक से डेढ़ साल के अंदर इसे अप्रूवल दे दिया जाएगा कि इसे ह्यूमन सर्जरीज में इस्तेमाल किया जाए। भारत में इस artificial heart को बनाने के लिए 10 वैज्ञानिक और डॉक्टरों की टीम ने काफ़ी मेहनत के बाद इसे तैयार किया है। और इसको बनाने का आइडिया भारत में तब आया जब भारत में 80% जो मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं वो सभी विदेशों से आयात किए जा रहे थे। भारत सिर्फ इस मामले में 20% हिस्सेदारी रख रहा था और ऐसे में इंपोर्ट की जाने वाली चीज़ें इतनी ज़्यादा महंगी हो रही थी कि हर आदमी इन्हें खरीद नहीं सकता। और कोविड नाइन्टीन के दौरान हमने बहुत कुछ सीखा है। भारत में वेंटिलेटर्स पहले बनते ही नहीं थे, लेकिन कोविड के आने के बाद भारत में इनको बनाने का काम शुरू किया और कुछ वैज्ञानिकों ने तो सिर्फ 90 दिनों में ऐसे वेंटिलेटर्स को तैयार किया था जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे और एडवांस क्वालिटी के थे। और इसके बाद भारत की इन कंपनियों ने वेंटिलेटर्स को बनाने का काम शुरू कर दिया। भारत में करंटली दो कंपनियां हैं जो इन वेंटिलेटर्स को बना रही हैं और न सिर्फ इनको बनाया जा रहा है बल्कि भारत में जो वेंटिलेटर इंपोर्ट किए जाते थे उनकी कीमत 10 से 12 लाख रुपए होती थी, जबकि भारत में तैयार किए गए वेंटिलेटर सिर्फ ढाई लाख रुपए में बन रहे हैं। और भारत को ऐसी और रिसर्च की ज़रूरत है क्योंकि भारत के अंदर एक हज़ार लोगों की आबादी पर सिर्फ आठ डॉक्टर अवेलेबल हैं और ये शायद हमारे उज्जवल भारत के लिए बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए डॉक्टर्स की संख्या बढ़नी चाहिए। इसके अलावा रिसर्च में गवर्नमेंट को और ज़्यादा इन्वॉल्व होना चाहिए। आप इसके बारे में क्या राय रखते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। भारत कैसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।